हेलो गाइस, दोस्तों आप में से काफ़ी सारे लोग ये पूछ रहे हैं कि वैकेंसीज IBPS CLERK में अभी कितनी इंक्रीज हो सकती है। So I just want to tell you कि जो वैकेंसीज है वो प्रोविजनल अलॉटमेंट के टाइम पर हमें पता चल पाएंगी कि कितने नंबर्स आगे फर्दर इंक्रीज हुए हैं। अभी जो हमारा ऑफिशियल सर्कुलर आया था IBPS की ओर से, वही हमारी वैकेंसीज है और बीच-बीच में बहुत सारे बैंक होंगे जो रिपोर्ट करेंगे जो एनआर स्टेटस वाले हैं या फिर कहीं पर वैकेंसीज अगर अपडेट होनी होती हैं तो वो बैंक जो है वो IBPS को फर्दर इंटीमेशन अपना देता है। बट ये इन्फॉर्मेशन जो है वो पब्लिक डोमेन में एज अ नोटिफिकेशन के फॉर्मेट में तो नहीं आती है, ये तभी पता चल पाता है जब ये पूरा प्रोविजनल अलॉटमेंट होता है और उसके बाद ये पता चल पाएगा कि कितने नंबर ऑफ अलॉटमेंट इस बार हमें IBPS CLERK में देखने को मिले हैं। ठीक है, तो मेरा आपको यही सजेशन होगा कि आप ये मानकर चलो कि एक सीट आपके लिए कंफर्म है और अच्छी प्रिपरेशन करनी है। क्वांट रीजनिंग इंग्लिश इनकी मैक्सिमम प्रैक्टिस करो, इनके मॉक टेस्ट बनाओ और कोशिश करो कि एनालिसिस पर जितना ज़्यादा फोकस करोगे उतना ज़्यादा बेनिफिट आपको मिलेगा। क्योंकि बहुत बार क्या होता है कि लोग अपने कॉन्सेप्ट्स के साथ में ही डायरेक्टली फाइनल एग्जाम में आ जाते हैं, प्रैक्टिस उतनी नहीं कर पाते मॉक टेस्ट के फॉर्मेट में, तो गाइस उसका लॉस तो होता है। ठीक है, और RRB PO CLERK आप लोगों ने दे दिया होगा, इसके लिए भी मेंस की तैयारी करते रहें। और गाइस जो Current Affairs Funda के PDFs हैं हर एक मंथ के मंथली वाले, जिसमें डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन है, प्लस Banking अवेयरनेस है, ठीक है, और प्लस साथ में Assignment Questions है, Quizes है, ये सारी चीज़ें आपको Current Affairs Funda के ऐप पर मिल जाएंगी। मैं आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूँ सो that आप उसको डाउनलोड कर लें और अपनी प्रिपरेशन और भी शानदार तरीके से करें। अगर आपका कोई सुझाव है, कोई ओपिनियन है, कोई क्वेश्चन है तो प्लीज़ आप कमेंट सेक्शन में रखिएगा। I will answer that. Thank you so much. Have a good day all of you once again. We will meet in the next video.